दोस्तों यहां हमारे पास यानि आप इस्क्रीन पर देख रहे हैं यह वह जाता है एक सीलिंग फैन जो की और पैट कमपनी का है यानि आप यहां पर देख सकते हैं से साफ साफ और पैट इस पर लिखा हुआ दिखाए दे जाता है अब दोस्तों यह हमारे पास आया है ठीक होने के लिए लेगिन जैसे ही मैंने इसको चेक किया तो इसमें चेक करने पर इसके चारो वायर में से एक वायर पर भी हमारी सीरीस बोड में कोई सीरीस नहीं आ रही और यह बिल्गुल डैट कंडिशन में दिखाई दे रहा है तो चलिए इसको खोले लेते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं यह बिल्गुल जल चुका है यानि इसका नीचे वारा सर्कुट बिल्कुल जल चुका है और अब इसमें बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं है इसको कार्ट लेना ही बेहतर हो जाता है तो चलिए मैं इसकी कटिंग कर लेता हूं और कटिंग कर लेने के बाद इसको रिवाइंड गरेंगे तो यहां पर आप जैस सकते ह हैं यह कितना इंसलेशन इसका निकल कर बॉड़ी पर लग चुका है यानि जब यह जलता है तो इसका इंसलेशन भाप बनकर उड़ता है और यह बॉड़ी पर चिपक जाता है यह देखिए नीचे से भी आप देख सकते हैं यह बिल्कुल जला हुआ साफ-साफ दिखाई द जाता है तो चलिए मैं इसको cutting कर लेता हूं और इसका स्ट्रेटर यह हो जाती है इसकी दो कर एक रिनिंग वाली यह वाली हो जाती है और यह वाली स्टार्टिंग वाली दोनों को मैंने काउंट कर लिया है अब इस वाली कोयल में 355 इसमें निइन है जोगी रुनिंग वाली है और इसमें 377 टन निइन है जोगी इस डाटिंग वाली है तो चलिए इसका मैं डेटा भी पर दिखा देता हूँ कि इसमें क्या-क्या डेटा निकला है और कौन-कौन सा वायर इसमें कौन सा वायर इसमें निकला है और क्या गाइस की टन निकले तो देखें दोस्तों यहां पर और दोस्तो 36 नमबर वायर यूज़ करने पर भी इसकी स्पीड कम नहीं होगी बलकि जियोगी तियों जैसी थी वैसी ही रहेगी तो चलिए अब हम समझ लेते हैं इसका ओरिजिनल वाइंड डाटा किसमें वाइंड डाटा कौन सा डाला जाएगा तो बेदर होगा इसका आप एक इसकी शॉट ले लीजिए क्योंकि ये आपके बहुत ज्यादा काम आने वाला है तो चलिए अब हम इसको मशीन पर ले चलते हैं और इसको जो पहली वाली कोयल है उसको रिवाइंड करना शुरू करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें 370 टन मैंने डाल दी है जो की नीचे वाली सर्कृट है यानि स्टार्टिंग वाला चलिए अब मैं बागी जितनी भी इसकी और कोयल हैं उनको भी कम्प्लीट कर लेता हूँ क्योंकि ज्यादा वीडियो लंगी हो जाएगी इसलिए सारी दिखाना मुनासिब नहीं है तो चलिए बागी इसकी सारी कोयल कम्प्लीट कर लेता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं इसकी 14 की 14 कोयल मैंने कम्प्लीट कर ले हैं और इसको मशीन से बाहर निकाल लिया है तो चलिए अब बारी आ जाती है इसके पेपर लगा लेने की तो यहां पर इसके लॉक पेपर भी हम लगा लेते हैं और यह हो जाती है दोस्तों इसकी दो लिड है जो की एक स्टार्ट वाली है और एक एंड वाली है तो लिए यहाँ पर मैं पेपर लगा लेता हूं और उसके बाद उपर running वाले circuit में भी paper लगा लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने नीचे coil को भी lock कर लिया है और उपर running वाले paper भी मैंने लगा लिया है तो आप यह machine पर fit करने के लिए तयार हो चुगा है तो चलिए मैं इसको उठा लेता हूँ और इसको machine पर fit कर लेता हूँ और इसके बाद इसके wire डालना शुरू कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह मैंने इसको machine में fit कर लिया है और इसकी जो पहली वाली coil है उसको लगबग complete ही कर लिया है तो चलिए इसको देख भी लेते हैं कि इसमें कितनी टन हमने डाली है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 390 टन मीटर हमारा दिखा रहा है तो इसमें 390 टन डाल दी गई है और दोस्तो हर coil में अब हम 390 टन और 390 टन ही डालते जाएंगे तो चलिए इसको भी मैं जिल्दे से complete कर लेता हूं और इसको मशीन से उतार कर नीचे रख लेता हूं तो चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों circuit इसके complete हो चुके हैं और बहुत ही खुबसूरती के साथ यह motor rewind हो चुका है यानि ऐसा लग रहा है जैसे की बिल्कुल company से ही यह rewind होकर आया है और यह हो जाती है इसकी चार लीडे जो की दो नीचे वाली circuit की यानि starting की है और दो उपर वाली circuit की यानि running की है तो चलिए अब मैं इसमें flexible wire लगा कर इसकी लीडे बना लेता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं चारो लीडे मैंने इसकी बना ली है और साथ-साथ ही इसकी सिलाई भी कर ली है और यहां पर आप देख सकते हैं इसका lock paper युवाने लगा लिया है और दोस्तो यह लीडे इस shaft के जरिये अंदर को ले जाकर बाहर निकाल दी है और यह हो जाता है इसमें एक जोड जोड लग चुका था यहां पर मैंने जर्ण लगाने के बाद इस पर सिलीव लगा दिये ताकि कोईल को जोड गरम ना करे तो चलिए अब इसको मैं बारनिश लगा लेता हूं और बारनिश लगा लेने के बाद इसको धूब में रख देता हूं ताकि यह अच्छे से सूख जाए और उसके बाद जैसे ही सूख जाएगा इसको बॉड़ी के अंदर फिट कर लेंगे तो चलिए इसको मैं रख देता हूं और यह सूख जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों अब हमारा स्ट्रेटर सूख कर कंपिलेट हो चुगा है और यह बिल्कुल फिट होने के लिए तैयार हो चुगा है तो चलिए आप इसको बॉड़ी के अंदर फिट कर लेते हैं और उसके बाद को चलागर भी देख लेंगे तो चलिए चाहे तो आप इसको नीचे वाली बॉड़ी में पहले रख सकते हैं और चाहे तो उपर वाली बॉड़ी में भी इसको रख सकते हैं यह जरूरी नहीं कि इसको नीचे वाली ही बॉड़ी में रखा जाए या उपर वाली बॉड़ी में ही सबसे पहले फिट किया कर जाए जहां भी आप मुनातिप समझें वहां पर आप इसको प्राइड सब्सक्रा ऋट्राइब मैं तो स्क्राइड रखतेल सकते हैं तो चलिए यहां पर बोड़ लगाने हैं वह वननीचे और उपर करके छेद आमने सामने आ जाने चाहिए ताकि बिल्कुल भी बोल्ड लगाने में हमें किसी तरह की कोई परिशानी का सामना ना करना पड़े चलिए इसके एक एक करके तीनों बोल्ड अच्छे से टाइट कर लेते हैं तीनों बोल्ड पहले लगा लीजिए और उसके बाद उनको स्कूर्ड्राइवर से एक एक करके यह ध्यान रहे कि तीनों बोल्ड थोड़े थोड़े करके टाइट करनी चाहिए अगर एक साथ एक बोल्ड को टाइट कर दोगे तो इसकी सेटिंग खराब हो जाएगी इसलिए बेतर है तो थोड़ा थोड़ा एक एक बोल्ड को कशते जाएं उसके बाद दूसरा किसले उसके बाद तीसरा इस तरह से इसको टाइट करते हैं तो इसके सैटिंग बड़ी अछ οι से आ जाती है तो यह देखियोब्सेशा ने डाय बरट छेंषय से आ चुकी है कि लियर अब बारी आ जाती है हिस्से connection समझग लेने की तो इस्से connection भी समझ लेते हैं चलिए दोस्तों यहाँ पर आपको चार वायर दिखाई दे रहे हैं दो राइट कलर के और दो यलो कलर के यह देखें दो राइड वाले हुए है और दो यलो कलर के तो चलिए अब इनमें से कोई से सिरीज बना लेना है अब बच जे जाते हैं दो वायर तो उनको जो दो वायर के होते हैं उन पर एक एक कर लगा लीजिये और इसके कनेक्शन कंप्लियट हो जाते हैं अब इसके बाद दोस्तों इसमें सप्राइब देकर देखके लेते हैं कि कहीं के राउंड इल्टे नहीं है अगर उल्टे है तो उसको YouTube कर लेंगे चलिए पैहले को चैक कर लेते कि इसके राउंड उल्टे तो नहीं है तो यहां पर देखे जैसे मैंने इसको चलाया तो यह इसके राउंड उल्टे दिखाई दे रहे हैं तो इसलिए इसको सीधा कर लेंगे तो सीधा कैसे करेंगे यहीं में बता देता हूं तो यहां पर यह दो वायर दिखाई दे रहे हैं जो capacitor लगे हुए है तो इसमें ते कोगे वाइर आप खोल सकते हैं चाहे तो red और चाहे तो य Suppose और जो capacitor पर लगा हुआ एक वाइर है red या भी जाएलो उसको निकाल कर शीरिज में लगा लेना है और आब उसको जो हमने सीरिज पर से निकाला था उसको कैपेसिटर पर लगा देना है तो इससे चक्कर हमारे सीधे हो जाएंगे तो यह देखे दोस्तो आप चक्कर बिल्कुल सीधे हो चुके हैं चलिए अब इसको हाथ से जोरेंट लगा लेते हैं क्योंकि इसका पिलग मैंने निकाल लिया है इसलिए हाथ से ही इसको जोरकर इसके कनक्शन टाइट कर लेते हैं तो चलिए अब इसको चला कर देख लेते हैं तो यह देखे दोस्तो यह बिल्कुल सीधा चल चुका है यानि जब पहले उटा था आप यह सीधा चल चुका है तो दोस्तो आज और पैट सीलिंग फैन की वैंडिक कैसे की जाती है आज की इस वीडियो में हम नहीं जान लिया है तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेयर करें और बेल आइकनी भी दबाएं ताकि जैसे ही मैं अपनी नई वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका मैसेज तुरंत आपके पास पहुंच जाए और दोस्तो साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में तब तक खुदा हाफिज